हेलो वाट्स अप गाईज मैं नेम इस विनोद बादु थापा एंड टोड़े इन इस वीडियो वे विल सी डिफ्रेंसे बेट्विन युवाई युएक्स एंड फ्रेंट डेवलपर इन हिंदी सो लेट्स बीगिन जी हां गाईज तो आज हम इस देखेंगे कि क्या होता तो चले गाईज शुरू करते हैं लेकिन सबसे पहले गाईज अगर अभी तक आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज गाईज इसको सब्सक्राइब कर लिजे फर आल दी ऑसम वीडियो और आपको राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन दिखाई देगा एक घंटी दिखाई देगा उसको हीट कीजिए उसको क्लिक कीजिए ताकि जो भी वीडियो में अप्लोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकिसन आपको आजाए और आपको खुछ से मैनोली सर्च ना करना पड़े और अग्गाय आवी तक आपने मेरे website thapatechnical.com पे विजिट नहीं किया है तो एक बार जरूर कीजिए क्योंकि मेरे YouTube में जितने वीडियो से उन सब का सोर्स कोड मैंने यहां पे फ्री में अविलेबल कराया हुआ है तो आप देख सकते हो कि guys आप में से बहुत कोई यह डाउट है कि user interface क्या होता है user experience क्या ह में और front end developer क्या होता है आपका doubt clear करने के लिए here देखिए मैं आज आपको वापस थापा से मिलाना चाहूंगा ठीक है आपको अगर थापा याद होगा तो guys इससे पहले जो मैंने वीडियो से बनाया थे देखिए how to become a front end developer ठीक है यह देखिए front end developer कैसे बना सकते हो I mean आप ब आता है कि यूजर इंटरफेस क्या होता है यूजर experience का काम क्या है ग्राफिक डीजाइनर कहां से बीच में आगया रहे front end developer क्या होता है तो देखिए guys मैं आपको बताता है कि यूजर इंटरफेस बताने से पहले में इतना एक आपको scenario देना चाहूंगा एक condition बताना चाहूं तो team leader आके बोलेगा कि मुझे अभी जस्ट एक website बनाने के लिए order आया है और वो website होना चीए मला बच्चों के लिए मला जो kg primary के जो बच्चे होते उनके लिए website बनाना है बस client ने उनको requirement दे दी तो team leader ने अपने है उनके अंदर पर जितने बच्चे काम कर उनको बता दिया तो सबसे पहले क्या होगा गाइस अगर आपको कभी भी कोई request आती है या अगर आपको कोई काम मिलता है website बनाने का तो सबसे पहला काम क्या करते आप लोग उसका design बनाते हो ना pencil से उसका wireframe बनाते हो जो वो design बनाता है ना काइस वो कोई और नहीं वो आपका user interface का काम है तो कोई check box है कोई input का field है कोई slider है या कोई text है तो वो दिखना कैसा चाहिए जिससे मतलब जो primary के बच्चों हो उसको अच्छा लगे तो उससे सबसे वो design ready करता है ठीक है अगर आप सोच रहे हो आप देखे Photoshop इसा भी इनको आना चाहिए तो वो design ready करता है तो basically वो कुछ step कर रहत तो basically यह user interface का काम है अगर आपको कोई website की requirement आई तो सबसे पहला काम जाता है UI developer को वो design बनाता है याद रहते हैं उनको HTML CSS से लेना देना नहीं है उनको code नहीं भी आया तो भी चलेगा वो खाली उनको wireframe या software के साथ काम करना आना चाहिए जहां पर वो design बनाएंगे बहले ही पेंसिल से बना रहे हो या किसे से भी बना रहे हो ठीक है तो आपने बहुत सारी जेगे पर देखी होंगे लोग पूरा एक paper पूरा design बनाते है वो UI developer है उसके बाद क्या होता है इस एक बार उन्होंने design बना लिया तो आप वो जो primary के लिए जो उनको requirement आते एक website के लिए तो क्लिक किया तो इस तरिके से दिखना चाहिए जहां पर एक images होंगे यहां पर अलग अलग इमेज इस पर क्लिक किया तो यह इधर पर आ जाएगा यह सब काम UI developer का है यहां पर कोई functionality नहीं है इस पर क्लिक किया तो यहां पर दीखेगा ऐसा कुछ नहीं है सिर्फ images है यह उसने काम आया था एक primary के जो student से उनके लिए website बनाओ समझ तो अब ऐसा हो सकता है कि जो primary के बच्चे उनका भराना के लिए हो उनका मतलब उनके लिए क्या है registration के लिए तो एक बच्चों का फिल देना तो user experience क्या करेगा कि इस website को देखेगा UI ने जो बनाया user experience इसको notice करेगा नहीं तो वह अब उसका जो perspective आप एक मतलब साथ साल के बच्चों का perspective हो गया अब वह साथ साल के बच्चों की हिसाब से देखेगा या उनके parents के नजर से देखेगा क्योंकि उसका काम ही हो यह ना तो वह देखेगा हाँ लोगो चलो अच्छा है तीन मेनी अच्छे लाएगा बोलेगा अभाई एक कामकर की जो वेब डिजाइन तुने जो लिखा है ना लेफ्ट साइड में थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा एक कामकर इसको center पर कर देना तो यूवाइड डेवलपर अब उसको center पर कर देगा वापस यूए यूजर एक्स ये जो यूजर यूजर एक्सपरेंस ने बोला ठीक है ये एकदम परफेक्ट है अब उसके बाद जो हमारा ग्राफिक डिजाइनर है जो की basically UI ही बोलते है उसको भी तो वो आ जाता है अब वो क्या करता जो अब भी वाइर फ्रेम आपको जैसे दिखाई दे रहा था वो उसको पीस्डी बनाने के बहुत तरीक है इसलिए आपको बोलते कि अगर आपको एक फ्रंट टम डेवलपर बनना है तो आपको पीस्डी टू एस्टेमल काम करना आना चीए तो वो पीस्डी यही है UI ने डिजाइन बना यूजर एक्सपरेंस ने उसको सर्टिफाइड किया कि एक काम ठीक ह ग्राफिक डिजाइन ने जो UI ने बोला थे कि ऐसा दिखना चीए वो अपना दिमाख लागा कि उसको पूरा विज्वल दे देता है मतलब यह पूरा का पूरा वेबसाइट बना के दे देता है लेकिन बिना कोडिंग के सिब फोटो सॉप में ड्राग और ड्राग और ड्रा वापस क्या करेगा है हमारा जो यूजर एक्सपीरेंस है वो वापस चेक करेगा ठीक है UI में वायर फ्रेम तो एकदम परफेक्ट था अब यह जो ग्राफिक डिजाइन ने बनाया है वो चेक करेगा एक एक चीश चेक करेगा वो वेब स्क्रीन प्रेजेंटेशन मॉक डॉट डॉट लगा है अब ठीक है डबल कोट के अंदर अच्छा है मेन्यू ठीक है येल्लो और वाइट सूट हो रहा है यहां पर यह दो ब्लैक और वाइट है यह कलर है मतलब इस पर भी हुबर एफेक्ट हुआ है यहां पर प्रोज वाइट है यहां से तो यह जो डिजाइन दिखाई दे रहा है अब फ्रेंट डवलपर का काम यह है कि यह जो जैसा दिखाई दे रहा है इसको बाई यूजिंग तो most of the time अगर आपके company में UI developer, UX designer और अगर आप एक front end developer का काम करें तो guys आपको design के बारे में ज्यादा सोचना नहीं है आपको यह भी नहीं देखना है कि क्या होगा यह जो website दिया है मुझे इसमें कुछ problem है या नहीं तो बस आपका काम इतना है कि जो आपको मिला वो करके दे दो लेकिन बैतर यह होगा कि अगर आपको लग रहा है ठीक है sir इसमें यह थोड़ी खामिया है हम इसमें और इसको और बैतर कर सकते है तो वो आप बोल दिए उससे आपका एक advantage है आपका जल्दी promotion हो सकता है लेकिन आपका main काम है कि आपको जो भी template दिया जाएगा आपको as it is coding के थूर HTML, CSS, JavaScript से वो बनाना आना चाहिए तो अभी जो पहले Photoshop में था, PhD फाइल में जो था अब वो आपका .html फाइल बन चुका है तो इस तरीके से front end developer पूरा का पूरा code को guys जो PhD था उसको पूरा का पूरा coding के थूरू लिखके दे देता है तो इतना ही काम होता तो आपको पता चलिगा कि जब आपके पास एक company में website बनाने की requirement आती है सबसे पहले UI उसको design बना लेता है pencil से wireframe बना लेता है software के थूरू UX उसको check करता है यूजर के perspective से कि वो एकदम अच्छा दिख रहा है यानि user उसके साथ अच्छे से काम कर पाएगा या नहीं and then graphic designer उसको पूरा PhD में Photoshop के थूरू काम एक complete website बना देता है लिकिन without coding तब जाकर front end developer के पास काम जाता है और उसको code के थूरू उसको बना देता है और आगे पास कर देता है उसके बाद फिर back end developer database के साथ अपना खेल के उसको पूरा complete website dynamic website बना के आगे host कर देता है so this is it guys इतना ही था आयोप आपका पूरा doubt clear हो गया कि यूजर इंटरफेस क्या होता है यूजर एक्सपेरेंस क्या होता है ग्राफिक डिजाइनर क्या काम करता है और फ्रेंटर डिवलपर का क्या काम होता है तो guys अगर आप थापा को खुछ देखना चाहते है तो सिप आप सब्सक्राइब कर दीजिए बाजो में एक रेट कला का घंटी है घंटा है उसको बजा दीजिए उसको क्लिक कीजिए ताकि जो भी वीडियो में अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकिसन आपको आजाए आपको खुछ से मैनवली सर्च ना करना पड़े और अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो बे फिगर हो कि आप नीचे कमेंट कीजे मैं आपकी जरूर हल्प करूँगा तो टिल देन गाइस थैंक्यू सो मच टेक क्या